मैं प्रवीण गोदारा, भारतीय जनता पार्टी की तरफ से सभी देशवासियों को, प्रदेशवासियों को, हांसी हलका वासियों को गणतंत्रता दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएँ देता हूँ। गणतंत्र दिवस हमारे देश में बड़े धूमधाम से मनाया जाता है। 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस व संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है। 26 जनवरी 1950 को धर्मनिरपेक्ष, समाजवादी व लोकतांत्रिक में गणराज्य की स्थापना हुई थी। एक बार मैं पुनः सभी देशवासियों को, प्रदेशवासियों को, हांसी हलका वासियों को गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएँ देता हूँ। जय हिंद, जय भारत।
हांसी जिला बनाओ संघर्ष समिति की ओर से मैं सभी हांसी क्षेत्रवासियों का गणतंत्र दिवस पर हार्दिक शुभकामनाएँ देता हूँ। और मैं आशा व्यक्त करता हूँ कि अगली बार जो गणतंत्र दिवस आएगा, हमारा हांसी जिला बन जाएगा, जिला मुख्यालय पर ही कोई मंत्री आकर के यहाँ झंडा फहराएगा। और जो आमरण अनशन के दौरान जो मेरे को हांसी क्षेत्रवासियों का प्यार और प्रेम और साथ एकजुट होकर के जो प्रेम भाव दिया है तो मैं इसके लिए सभी हांसी क्षेत्रवासियों का तहे दिल से हार्दिक धन्यवाद करता हूँ। जय हिंद।
किसान संघर्ष समिति का प्रदेश में किसानों का कर्ज माफी करने को लेकर अनिश्चितकालीन धरना हांसी में चौथे दिन भी जारी रहा। नेताओं ने सरकार द्वारा उनकी मांगों को लेकर बातचीत की कोई पहल न करने पर शनिवार को समिति की बैठक बुलाई है। किसान नेता सुरेश कोथ ने कहा कि बैठक में जींद चुनाव में भाजपा पार्टी के खिलाफ वोट की अपील करने के मुद्दे पर विचार किया जाएगा। उन्होंने कहा कि भाजपा सरकार किसानों की मांगों को लेकर नकारात्मक बनी हुई है। इसके अलावा आसपास के गाँव में भी प्रचार अभियान तेज किया गया है और शुक्रवार को कई गाँव से किसान धरना स्थल पर पहुँचे। किसानों ने सरकार के खिलाफ नारेबाजी की और कहा कि जब तक सरकार उनकी मांगों को नहीं मानती है, उनका धरना जारी रहेगा।
हरियाणा प्रदेश के सभी किसानों को कर्जे से मुक्त किया जाए। नंबर दो, भारतीय जनता पार्टी के साथी जिस वादे के साथ सत्ता में आए थे, पूरी लागत के साथ 50 परसेंट लाभ जोड़ करके भाव देना, जिसका C two plus fifty formula जो कि स्वामीनाथन आयोग ने दिया था, उसके तहत भाव तय हो और खरीद की गारंटी का कानून बने। तीसरी हमारी मांग है, तेलंगाना सरकार चार हजार रुपये प्रति किला किसान को बिजाई पर देती है, उसी तर्ज पर पूरे किसानों को ये बिजाई के ऊपर राशि मिलनी चाहिए, जिसकी हम डिमांड करते हैं। हरियाणा प्रदेश के अंदर ज़्यादा खाद भी डाला जाता, महंगी दवाइयाँ डाली जाती हैं, छः हज़ार रुपये प्रति किला हरियाणा के किसानों को भी मिलना चाहिए। चौथी हमारी मांग है, जब हम किसानों की मांग को लेकर के पूरे प्रदेश के अंदर आंदोलन चलाते हैं, धरने प्रदर्शन करते हैं, तो उनके ऊपर मुकदमे दर्ज कर दिए जाते हैं, जो कि सरासर एक तानाशाही है, क्योंकि प्रजातंत्र में आवाज़ उठाना सबका अधिकार होता है। इसलिए हमारी हरियाणा सरकार से मांग है, सभी तरह के किसानों के ऊपर बने केस अब वापिस लिए जाने चाहिए। इन चार मांगों को लेकर के आज धरने का तीसरा दिन हो चुका है। हम आज, आज तक बारिश के कारण, जो कि मौसम विभाग ने चेतावनी दे रखी थी, यहाँ मंडी में है, कल हम सेक्रेटरीट के सामने चले जाएंगे। आज हमने वहाँ मिट्टी वगैरह डलवा करके हमारा पंडाल तैयार करवा दिया है और कल से हमने संख्या बढ़ाने के लिए अपने गांव में प्रचार की गाड़ियां भेज दी हैं। कल से हम हजारों की संख्या में वहां बैठना शुरू करेंगे।
तो जींद चुनाव में भी कोई विरोध किया जाएगा इस तरह की आपने रणनीति बनाई है?
जींद चुनाव में हम 26 तारीख तक इंतजार कर रहे हैं। हम 26 तारीख तक इंतजार कर रहे हैं। अगर 26 तारीख तक सरकार कोई बातचीत करती है तो ठीक है, वरना हम अपनी टीम भेज करके भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ अपील कर सकते हैं।